Welcome students, आज हम बनाएंगे क्लास टेन मैथमेटिक्स में चैप्टर 23 एक्सरसाइज 23.3 में क्वेश्चन नंबर 9 यानी वेरी शॉर्ट आंसर्स को। ओके, इससे पहले वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर 6 के 4 से लेकर 8 तक कंप्लीट किया था। उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप चाहे तो देख सकते हैं। तो वेरी शॉर्ट आंसर में सबसे पहले M.C.Q है। तो पहला M.C.Q है, if three x equals to cosec alpha and three by x equals to cot alpha, then the value of three into x square minus one by x square is, इनमें से कौन सा होगा? तो स्टूडेंट ये दोनों वैल्यू दिया हुआ है हमारे पास और इसका वैल्यू हमें पता करना है। जैसा कि ये M.C.Q है तो M.C.Q में जस्ट हमें थोड़ा सा रफ बनाकर जो करेक्ट आंसर है उसी पे हमें जस्ट उसको लिख देना है। तो यहाँ इसलिए हम इसको जितना ज़्यादा हो सके शॉर्ट में बनाएंगे। तो जैसे यहाँ देख रहे हैं यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे वन बाई एक्स है, तो हम यहाँ से एक्स और वन बाई एक्स का यहाँ पे हम वैल्यू निकाल लेंगे। तो और ये एक्स कितना होगा, थ्री यहाँ इंटू है इस तरफ आएगा इक्वल के इस तरफ, तो कोसेक अल्फा के नीचे हो जाएगा, cosec alpha divide by three हो जाएगा, नीचे थ्री आ जाएगा। और यहाँ पे हमें वन बाई एक्स का वैल्यू चाहिए, तो यहाँ थ्री जो है थ्री को हम इस तरफ इक्वल टू किस तरफ करेंगे, तो यहाँ थ्री इंटू है ऊपर में, तो यहाँ पे नीचे आ जाएगा, कोट अल्फा के नीचे आ जाएगा, इस तरफ हो जाएगा वन बाई एक्स, ठीक है। और ये हो जाएगा कोट अल्फा बाई थ्री, ठीक है। तो थ्री यहाँ जब वन से इंटू होगा थ्री इंटू वन थ्री हो जाएगा, तो इस तरह हम लिख सकते हैं। तो ये हो गया वन बाई एक्स का वैल्यू। अब हम दोनों वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे इसमें, तो ये है हमारा three into x square minus one by x square. तो एक्चुअली में ये जो है थ्री है, एक्स एक्स के जगह में हम लिख सकते हैं क्या चीज़, cosec alpha by three, cosec alpha by three इसका होल स्क्वायर है। तो यहाँ हम सेकेंड ब्रैकेट यूज़ कर लेंगे, माइनस ये जो वन बाई एक्स स्क्वायर है ये एक्चुअली में वन बाई एक्स का होल स्क्वायर इसको हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे वन बाई एक्स का वैल्यू जो है ये कोट अल्फा बाई थ्री उसको लिखेंगे, उसका होल स्क्वायर लिखना पड़ेगा, यानी कोट अल्फा बाई थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब ये कितना होगा देखें, कोसेक अल्फा का स्क्वायर होगा, cosec square alpha by three का स्क्वायर नाइन होगा, माइनस यहाँ पे हो जाएगा कोट स्क्वायर अल्फा हो जाएगा, कोट अल्फा का whole square cot square alpha and three का स्क्वायर नाइन। यहाँ एलसीएम ले लेंगे हम थ्री, यहाँ एलसीएम लेंगे तो दोनों में नाइन है, नाइन ही होगा एलसीएम, और ये हो जाएगा ऊपर में सेम हो जाएगा cosec square alpha minus cot square alpha. Okay, अब ये थ्री यहाँ पे इंटू है तो यहाँ थ्री और नाइन यहाँ कैंसिल होगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन होगा, तीन तिया नौ, और ऊपर में ये फॉर्मूला बन गया cosec square alpha minus cot square alpha मतलब होता है वन, तो वन बाई क्या हो जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन। तो करेक्ट ऑप्शन आप देखेंगे वन बाई थ्री, ये ऑप्शन सी होगा। ओके, तो हम ऑप्शन सी पे टिक कर लेते हैं और आंसर में सी लिखकर वन बाई थ्री लिखने से हो जाएगा एग्ज़ाम में। नंबर टू इसी तरह से बनेगा, two x equal to sec A and two by x equal to tan A, ये दिया हुआ value, then the value of two into x square minus one by x square is, ठीक है। तो स्टूडेंट ये जो नंबर टू है ये इसको भी हम इस तरह से बना सकते हैं। अच्छा, इसको हम एक दूसरा तरीका से बना के दिखा रहे हैं, ठीक है, उस तरीका से ये भी बनेगा। तो दूसरा तरीका मैं यहाँ पे थोड़ा दिखा दे रहा हूँ, आप चाहे तो पहला वाला को भी उस तरह से बना सकते हैं। तो दूसरा तरीका ये है कि इसमें क्या करना है कि ये जो लेफ्ट साइड है, यहाँ पे टू एक्स, यहाँ पे टू बाई एक्स है, इन दोनों को एक बार प्लस में लिखना है और एक बार माइनस में लिखना है, ओके। उसके बाद फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो अगर हम ये इसका टू एक्स और इधर टू बाई एक्स है, इसको अगर हम एक बार जोड़ के लिखेंगे two x plus two by x, तो इक्वल टू हो जाएगा किसके, राइट साइड में भी इसी तरह जोड़ के लिखना पड़ेगा। तो टू एक्स मतलब सेक ए और प्लस प्लस हो जाएगा टू बाई एक्स मतलब टेन ए। एक बार हमने ये लेफ्ट साइड वाला प्लस करके लिखा तो राइट साइड भी प्लस करके लिखा। एक बार हम माइनस करके लिखेंगे दोनों को, तो two x minus two by x, तो ये इक्वल हो जाएगा sec A minus tan A, ऐसा लिख सकते हैं हम बिल्कुल, ठीक है। लेफ्ट साइड वाला अगर हम माइनस करके लिखेंगे तो वो इक्वल होगा राइट साइड वाला को हम माइनस करके लिखेंगे सेक ए और टेन ए। अब हम क्या करें, ये जो दो इक्वेशन आ गया, हम लेफ्ट इसके अब लेफ्ट साइड और इसके लेफ्ट साइड को इंटू कर दें और इस तरफ इसके लेफ्ट साइड और इसके लेफ्ट साइड को हम इंटू कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ऊपर में टू कॉमन आ जाएगा, अगर हम यहाँ कॉमन ले लेंगे तो इस तरह से एक बार कॉमन ले लें तो ये हो जाएगा टू ऊपर में कॉमन आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, टू कॉमन आएगा तो यहाँ एक्स होगा और यहाँ प्लस यहाँ वन बाई एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा sec A plus tan A और ये इम्प्लाई करेगा, ये टू कॉमन लेंगे तो ये इम्प्लाइज दैट इसको बोलते हैं। यहाँ पे हो जाएगा x minus one by x और यहाँ हो जाएगा sec A minus tan A, okay. अब हम ये लेफ्ट साइड वाला इंटू करें या राइट साइड वाला इंटू कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा इंटू करने से दो दूना चार, और ये दोनों जब इंटू होगा तो देखिए ये फॉर्मूला बनेगा, ये समझिए ए और इसको समझिए बी, तो ये हो गया ए प्लस बी और ये हो जाएगा ए माइनस बी। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी इंटू होगा तो क्या बनता है, A square minus B square, तो ये हो जाएगा A square minus one by x का स्क्वायर बी स्क्वायर, ओके। तो यहाँ सेकेंड ब्रैकेट यूज़ कर लेते हैं और यहाँ भी राइट साइड इंटू होगा तो ये देखिए इसको ए समझिए इसको बी समझिए, ए प्लस बी और ये हो गया ए माइनस बी, तो क्या हो जाएगा A square minus B square.
ओके, और अब जो है ये कितना हो जा रहा है, ये फोर इंटू ये हो जाएगा x square minus one by x square, और ये कितना होगा sec square A minus tan square A equal to हो जाएगा वन, है ना। Sec square theta minus tan square theta one होता है, तो थीटा की जगह ए है तो भी वन ही होगा, ठीक है। और हमें निकालना था यहाँ टू है, यहाँ पे टू है, तो फोर को हम इस तरह लिख सकते हैं टू इंटू टू, है ना। तो फोर को अगर हम टू इंटू टू लिखेंगे तो ये टू एक टू यहाँ पे रहेगा, एक टू यहाँ का जो इंटू है वो इस तरफ आएगा तो वन बाई टू हो जाएगा, x square one by x square equal to one by two, ठीक। ये टू जब ये टू से इंटू होगा तो दो दूना चार हो जाएगा, तो चार को हम इस तरह लिख ले रहे टू इंटू टू, एक टू इस तरफ राइट साइड में लेके आ रहे तो वन बाई टू हो जा रहा है, तो two into x square minus one x square का वैल्यू क्या आ गया वन बाई टू, ठीक है। तो वन बाई टू जो है ये करेक्ट ऑप्शन होगा ए। इस तरह से हम पहला वाला को भी बना सकते या पहले वाले के तरीका से सेकंड वाला को भी बना सकते। दो अलग अलग तरीका से था इसलिए मैंने थोड़ा समझा के दिखा दिया, मैंने दो मेथड अलग अलग। तो ये ऑप्शन ए करेक्ट होगा। Okay, number three, if tan alpha plus cot alpha equals to two then the value of tan to the power thirteen, tan alpha to the power thirteen plus cot alpha to the power thirteen is, इसका वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो स्टूडेंट हमारे पास ये दिया हुआ है, याद रखना है कि ये अगर हम आगे चलकर बनाएंगे ना तो ये एक होल स्क्वायर बनेगा, देखिए किस तरह से। और ये हम लिखेंगे tan alpha plus cot alpha को हम लिख लेंगे टेन अल्फ़ा के इसमें फॉर्म में, तो कोट अल्फ़ा क्या होता है टेन अल्फ़ा का रेसिप्रोकल यानी इसका उल्टा होता है, तो ये हो जाएगा वन बटा टेन अल्फ़ा, है ना। कोट अल कोट थीटा मतलब होता है वन बटा टेन थीटा, तो कोट अल्फ़ा है तो हो जाएगा वन बटा tan alpha equal to two. अब हम एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम लेंगे, इस तरफ टू होगा, टेन अल्फ़ा नीचे टेन अल्फ़ा एलसीएम होगा, टेन अल्फ़ा से टेन अल्फ़ा यहाँ इंटू होगा, तो टेन अल्फ़ा से टेन अल्फ़ा इंटू होगा, ये हो जाएगा tan square alpha plus tan alpha से टेन अल्फ़ा डिवाइड होगा, एक होगा, टेन अल्फ़ा को टेन अल्फ़ा से डिवाइड करेंगे एक होगा, एक से एक इंटू करेंगे एक होगा। अब ये टेन अल्फ़ा टू से इंटू हो जाएगा यहाँ, तो इधर हो गया tan square alpha plus one और टू इंटू टेन अल्फ़ा होगा, टू टेन अल्फ़ा। तो और अब टू टेन अल्फ़ा को हम इस तरफ कर लेंगे लेफ्ट साइड में, ये हो जाएगा tan square alpha, two tan alpha को हम इसके इसके बाद लिखते हैं, तो यहाँ प्लस इधर होगा माइनस टू टेन अल्फ़ा और फिर प्लस वन होगा, प्लस वन को हम बाद में लिख रहे हैं, क्यों, क्योंकि और इस तरफ ज़ीरो होगा, क्योंकि इसको हम एक फार्मूला में लेके आएंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फार्मूला में। कैसे, टेन अल्फ़ा को हम ए मान ले तो ये हो जाएगा टेन अल्फ़ा का होल स्क्वायर है ना, माइनस टू ए मतलब टेन अल्फ़ा, बी मतलब वन मान लेंगे, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा वन का whole square equal to zero, क्योंकि वन का होल स्क्वायर मतलब वन होगा, और two into two into one two होगा, और टेन अल्फ़ा उसी तरह। तो ये बन गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर। कैसे, A square minus two A B plus B square, A मतलब टेन अल्फ़ा और बी मतलब वन हो गया, बीच में माइनस है तो माइनस का होल स्क्वायर होगा, तो ये हो जाएगा ए माइनस बी का whole square equal to zero. तो ये जब होल स्क्वायर जीरो होता है तो फिर ये अंदर वाला ब्रैकेट के अंदर वाला भी जीरो हो जाएगा, तो टेन अल्फ़ा माइनस वन बराबर जीरो होगा, और tan alpha minus one equal to zero, और यहाँ से टेन अल्फ़ा का वैल्यू आ जाएगा, तो टेन अल्फ़ा बराबर माइनस वन को राइट साइड में कर देंगे, वन हो जाएगा। टेन अल्फ़ा अगर वन होगा तो कोट अल्फ़ा कितना होगा, इसलिए कोट अल्फ़ा भी इसका उल्टा है, वन का रेसिप्रोकल वन ही होता है, तो कोट अल्फ़ा भी हो जाएगा वन, टेन अल्फ़ा भी हो जाएगा वन। अब हमें जो निकालना है तो हम इजीली निकाल सकते हैं। देयरफॉर टेन अल्फ़ा का power thirteen plus cos cot alpha का पावर थर्टीन, ये कितना होगा, तो देखिए टेन अल्फ़ा हो गया वन, तो ये हो जाएगा वन का पावर थर्टीन, कोट अल्फ़ा भी हो गया वन, वन का पावर थर्टीन, तो वन का पावर चाहे जितना भी हम ले ले वन ही होता है, वन होगा, यहाँ भी वन होगा, वन प्लस वन टू होगा। ओके, तो ten to the power tan alpha to the power thirteen plus cot alpha to the power thirteen का वैल्यू होगा टू होगा, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा सी। और ऐसा क्वेश्चन कुछ भी रहे, टेन और कोट जो एक दूसरे का रेसिप्रोकल है इक्वल टू यहाँ पे अगर टू रहे प्लस देकर, और फिर हमें टेन का कुछ भी पावर अगर दे दे, थर्टीन छोड़कर मान लीजिए फिफ्टी पावर, यहाँ भी फिफ्टी पावर दे, तो भी ये वन ही होगा, और वन का पावर जितना करेंगे ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा वन, वन प्लस वन ये हमेशा टू ही आएगा। ओके, तो इस तरह से अगर कोई शॉर्ट क्वेश्चन चेंज होकर आता है तो भी हम वहाँ पे आंसर आसानी से बता सकते हैं। नेक्स्ट है, तो यहाँ पे हो जाएगा correct option C. Okay, next, if sine theta minus cos theta equals to zero, zero theta जो है ranging from zero to ninety degree, ठीक है, थीटा का वैल्यू जीरो से नाइन्टी डिग्री होती है, हमें पता ही है, uh, हमारे सिलेबस में है। तो sine theta minus cos theta equal to zero है and sec theta plus cosec theta equal to x है, then the value of x is, तो एक्स का वैल्यू इनमें से कौन सा होगा। तो देखिए स्टूडेंट, इसको हम सबसे पहले यूज़ करेंगे और कोस थीटा को इस तरफ कर देते हैं, तो साइन थीटा इक्वल टू होगा माइनस कोस थीटा जीरो की तरफ आएगा तो प्लस कोस थीटा हो जाएगा। अब हम कोस थीटा को साइन के नीचे कर लेंगे, साइन थीटा बटा Cos theta equal to यहाँ हो जाएगा वन, ठीक है। तो साइन थीटा बटा कोस थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, हमें पता है। तो tan theta equal to one. अब ये टेन थीटा का वैल्यू हो गया वन, तो वन मतलब कितना, टेन कितना डिग्री होता है, टेन कितना डिग्री का वैल्यू वन होता है, पैंतालीस डिग्री का फोर्टी फाइव। तो यहाँ पे हम लिखेंगे चेंज करके टेन फोर्टी फाइव। अब दोनों तरफ टेन को कंपेयर कर लेंगे, मुआजना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, theta equal to forty five. Theta कितना गया, फोर्टी फाइव। ये थीटा पता चल गया, इस थीटा का वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे, एक्स का वैल्यू आ जाएगा। Now sec theta plus cosec theta equal to x है और सेक थीटा का जगह फोर्टी फाइव होगा प्लस यहाँ भी कोसेक थीटा का जगह फोर्टी फाइव होगा इक्वल टू एक्स होगा। अब सेक फोर्टी फाइव का वैल्यू पुट करना है तो कोस फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है one by root two, sec forty five उसका उल्टा है रेसिप्रोकल, तो ये जगह रूट टू बाई वन मतलब रूट टू प्लस यहाँ पे कोसेक फोर्टी फाइव है मतलब साइन फोर्टी फाइव का रेसिप्रोकल है, तो साइन फोर्टी फाइव होता है वन बाई रूट टू, ये उसका रेसिप्रोकल होगा तो रूट टू बाई वन मतलब root two equal to x. अब root two plus root two जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, दो मरतबा रूट टू होगा, two root two equal to x. Okay, ऐसा नहीं हो सकता रूट फोर नहीं कर देना, गलत हो जाएगा, ठीक है। वो आप लोग जानते हैं चैप्टर नाइन क्वाड्रेटिक है, उसमें मैंने बताया भी है, तो टू रूट टू होगा, ठीक है। यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन, वो दोनों ऐड होता है, one plus one two root two, तो एक्स का वैल्यू आ गया टू रूट टू, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा डी। तो इसमें डी में टिक कर लें। Number five, if two cos three theta equal to one then the value of theta is, ये दिया हुआ थीटा का वैल्यू में पता करना है, तो ये दिया हुआ है। देखिए इस तरह का क्वेश्चन जब भी रहेगा ना, three theta, four theta, five theta, nine theta, कुछ भी थीटा रहे, यहाँ पे हमें क्या करना होता है, ये जो जिसे कोस थीटा है उसको हम एक तरफ लिखेंगे, बाकी सबको राइट साइड में कर देंगे और फिर देखेंगे कि वो कोस में कितना डिग्री होता है। जैसे यहाँ पे कोस थ्री थीटा के साथ टू है, टू को हटाएंगे तो cos three theta equal to होगा टू, यहाँ इंटू इधर आएगा तो वन बाई टू हो जाएगा, नीचे आ जाएगा वन के नीचे। अब ये एक तरफ कोस हो गया, एक तरफ वन बाई टू हो गया, तो इसको जो है ना हमें कोस के फॉर्म में लिखना पड़ेगा ताकि हम दोनों तरफ कंपेयर कर सकें। तो cos three theta equal to, अब वन बाई टू मतलब सोचना होगा कोस में कितना डिग्री होता है, तो कोस में कितना डिग्री वन बाई टू होता है, तो ये कोस सिक्सटी होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम कोस सिक्सटी डिग्री, ओके। और अब दोनों तरफ कंपेयर करेंगे कोस, तो क्या आएगा, ये थ्री थीटा इक्वल टू हो जाएगा सिक्सटी, तो थ्री थीटा इक्वल टू हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, और यहाँ से थीटा हम इजीली निकाल लेंगे, थीटा हो जाएगा सिक्सटी बटा थ्री यहाँ इंटू थ्री नीचे आ जाएगा, तीन से काट दे, तीन दूना छः, जीरो, बीस, तो थीटा आ गया ट्वेंटी डिग्री, ओके। इस तरह से थीटा का वैल्यू निकालना चाहिए। और इस तरह का एग्जाम में क्वेश्चन आता ही है, थ्री थीटा की जगह फाइव थीटा हो सकता, कुछ और हो सकता। हमें एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को जो है उसको हमको एक तरफ लिखना है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को, एक तरफ जो भी वैल्यू आएगा उसको हमको उसी के फॉर्म में लिखना पड़ता है। तो थीटा ट्वेंटी डिग्री मतलब इसका करेक्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे सी होगा, तो सी पे हम टिक करेंगे। नेक्स्ट है True/False. पहला है if alpha ले greater equal to zero less than ninety then the least value of sec square alpha plus cos square alpha is two. Alpha का वैल्यू दिया हुआ जीरो से नाइन्टी के बीच में, ये तो एंगल हमें पता ही है। हमें इसका जो बोला गया इसका लीस्ट वैल्यू, लीस्ट मतलब सबसे कम यानी minimum value, sec square alpha plus cos square alpha का जो मिनिमम वैल्यू है, सबसे लीस्ट वैल्यू है, सबसे कम वैल्यू है, वो उसका मान वो टू है। ये सही है या गलत है? तो पहले इसका सबसे कम मान या वैल्यू हम निकालेंगे, फिर हम समझेंगे कि इसका सबसे कम मान टू है या नहीं है। तो स्टूडेंट इसको बनाने का जो तरीका है, इसका तरीका बुक में भी एग्जाम्पल में दिया हुआ है। इसको हमें सबसे पहले एक होल स्क्वायर में, फॉर्म में लेकर आना पड़ेगा उसके शक्ल में। तो कैसे हम बनाएंगे, देखिए सेक अल्फ़ा और कोस अल्फ़ा जो है ना, इसको ए समझ लीजिए, इसको बी समझ लीजिए। ये हो गया ए स्क्वायर, ये हो गया बी स्क्वायर। तो A square plus B square का फॉर्मूला हमें पता है, उसका दो फॉर्मूला होता है। एक होता है ए प्लस बी का whole square plus two A B होता है, और एक होता है ए माइनस बी का होल एक ए प्लस बी का whole square minus two A B होता है। ठीक है, तो हम उसमें लिखेंगे, ये हो जाएगा ए सेक अल्फा हो जाएगा ए प्लस बी मतलब हो जाएगा cos alpha, A plus B का होल स्क्वायर जब करेंगे यहाँ प्लस होगा तो यहाँ माइनस होगा, minus two A into B. ठीक है, और ये दोनों एक दूसरे का रेसिप्रोकल, ये कट जाएगा और वन हो जाएगा। तो ये हो जाएगा sec alpha plus cos alpha का whole square minus two into sec alpha into cos alpha, मतलब हम लिख सकते हैं वन बटा सेक अल्फा, क्योंकि ये इसका रेसिप्रोकल और ये sec alpha sec alpha cancel हो जाएगा। तो यहाँ माइनस टू इंटू वन यानी माइनस टू हो जाएगा। तो ये हो जाएगा sec alpha plus cos alpha का होल स्क्वायर माइनस टू। ये हो गया एक वैल्यू। दूसरा क्या है, यही सेम चीज़ होगा जिसको हम क्या कर सकते हैं, यहाँ अगर हम माइनस लिखेंगे तो यहाँ प्लस लिखना पड़ेगा, उसको भी हमें लिख कर दिखाना पड़ेगा एक बार। और ये जो है True/False है, एक नंबर का क्वेश्चन है, तो जस्ट इसको याद कर लेना है। लेकिन अगर ये टू मार्क्स के क्वेश्चन में आएगा तो फिर इसको इस तरह से बनाकर थोड़ा से दिखाना पड़ेगा। यहाँ अब हम माइनस लेंगे तो यहाँ प्लस हो जाएगा, plus two sec alpha into cos alpha, और ये दोनों इंटू होके हमें पता वन हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ हम एक ही बार लिख लेते हैं sec alpha minus cos alpha का होल स्क्वायर प्लस टू। ठीक है, तो अब हमें यहाँ देखना है कि ये जो है ये एक होल स्क्वायर है, यहाँ भी होल स्क्वायर आया, एक होल स्क्वायर है, ये भी एक होल स्क्वायर है। जो किसी भी होल स्क्वायर का या परफेक्ट स्क्वायर का जो सबसे वैल्यू, सबसे कम वैल्यू होता है वो होता है ज़ीरो। आप कोई सा भी होल स्क्वायर ले लें, जैसे ज़ीरो का अगर आप होल स्क्वायर लेंगे, ज़ीरो का स्क्वायर तो कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। वन का स्क्वायर लेंगे तो वन आएगा, टू का स्क्वायर लेंगे तो फोर आ जाएगा, थ्री का स्क्वायर लेंगे तो नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो ज़ीरो का स्क्वायर ही सिर्फ ज़ीरो होता है। बाकी आप जितना का भी स्क्वायर लेंगे, वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, टू का स्क्वायर उससे ज़्यादा आ जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन थ्री से ज़्यादा आ जाएगा। अगर आप माइनस नंबर का अगर लेंगे, जैसे माइनस वन का होल स्क्वायर लेंगे तो भी ये वन हो जाएगा, माइनस टू का होल स्क्वायर लेंगे फोर हो जाएगा। तो आप माइनस नंबर का भी अगर होल स्क्वायर लेते हैं तो वो प्लस वाला वैल्यू आ जाएगा, माइनस थ्री का होल स्क्वायर नाइन आ जाएगा। तो माइनस का हम ले रहे हैं होल स्क्वायर, लेकिन आ रहा है हमारा प्लस वैल्यू, यानी plus nine plus four plus one. तो क्या हो रहा है कि हम जितना भी होल स्क्वायर लेंगे, होल स्क्वायर का वैल्यू आप देखेंगे अगर आप, हमेशा प्लस वैल्यू आएगा, हमेशा प्लस वैल्यू ही आएगा, चाहे माइनस नंबर ले चाहे प्लस नंबर ले। तो होल स्क्वायर में जो सबसे छोटा वैल्यू अगर होगा एक होल स्क्वायर का, वो ज़ीरो ही होगा, ठीक है। एक होल स्क्वायर अगर होता है कोई चीज़ का तो इसका सबसे कम वैल्यू होता है वो ज़ीरो हो सकता है, उससे छोटा नहीं होगा, माइनस का भी हो ही नहीं सकता होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हम वो बात लिखने वाले हैं कि एक परफेक्ट स्क्वायर का जो सबसे कम वैल्यू होता है वो ज़ीरो होता है। The least value of a perfect square is zero. ये जो होल स्क्वायर देख रहे हैं, ये मान लीजिए कुछ भी नंबर, तो इसका सबसे कम वैल्यू कितना हो सकता है, ज़ीरो हो सकता है, ठीक है। तो अब अगर ये चीज़ मान लीजिए हम सबसे कम, अगर ये वाला हमसे पूछा कि इसका सबसे कम वैल्यू कितना होगा, तो इसका सबसे कम वैल्यू उस वक्त होगा जब इसको तोड़कर तो ये चीज़ आया, तो ये जितना कम होगा ये भी उतना ही कम होगा, है ना। ये और ये सेम चीज़ है, तो ये जितना छोटा होगा ये भी उतना ही छोटा होगा। इसका वैल्यू सबसे कम कितना हो सकता है, तो मतलब इसका वैल्यू जितना कम होगा उतना ही इसका वैल्यू भी कम होगा। अब ये सबसे कम कब हो सकता है, जब यहाँ पर इसका वैल्यू ज़ीरो हो जाएगा, ये सबसे छोटा वैल्यू ज़ीरो इसका, तो ये जब ज़ीरो होगा या फिर यहाँ पर ये ज़ीरो होगा तभी इसका सबसे कम वैल्यू आएगा। तो अब अगर मान लीजिए यहाँ पे ज़ीरो अगर होता तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ये बन जाएगा माइनस टू, ये ज़ीरो हो जाएगा, ये बन जाएगा प्लस टू। तो ठीक है, तो ये जब ज़ीरो होगा तो इसका सबसे छोटा वैल्यू क्या आएगा, या तो माइनस टू आएगा या तो प्लस टू आएगा, इसको हम लिखेंगे, ठीक है। Therefore the least Value of sec square alpha plus cos square alpha is either या तो माइनस टू होगा और या तो प्लस टू होगा, है ना। तो इसका सबसे छोटा वैल्यू क्या हो सकता है, या तो माइनस टू होगा या तो प्लस टू होगा, ठीक है, ये दोनों में से कोई एक होगा। अब हम ये ध्यान देना है कि ये जो चीज़ है ये क्या चीज़ है। ये देखिए, ये एक होल स्क्वायर है, ये भी एक होल स्क्वायर है, दो होल स्क्वायर है और उसका बीच में प्लस है। तो कभी भी दो होल स्क्वायर का प्लस करने से, कभी भी दो होल स्क्वायर को प्लस करने से कभी भी माइनस वैल्यू नहीं आ सकता, क्योंकि मैंने आपको समझाया मिसाल देकर एग्जाम्पल में कि कोई भी नंबर का अगर हम होल स्क्वायर करते हैं, चाहे माइनस नंबर ले चाहे प्लस नंबर ले, तो जो होल स्क्वायर का जो वैल्यू आएगा वो हमेशा प्लस में ही आएगा, कभी माइनस नहीं आ सकता। तो ये भी तो एक होल स्क्वायर है, ये भी तो एक होल स्क्वायर है, कुछ भी हो इसका वैल्यू, तो जब भी उसका होल स्क्वायर करेंगे तो और इसका भी होल स्क्वायर करके जब जोड़ेंगे तो वो तो हमेशा प्लस में ही आएगा, माइनस कभी नहीं आ सकता। तो फिर इसका जो सबसे छोटा वैल्यू होगा, लीस्ट वैल्यू, वो प्लस टू ही होगा, यानी प्लस टू यानी टू। देयरफॉर बट यहाँ लिख देंगे हम, but since sum of two squares, ये दो स्क्वायर है, इसका सम, सम मतलब जोड़, sum of two squares can not be negative, can not, can't be negative, लेकिन ये कभी नेगेटिव नहीं हो सकता है। Therefore least value is plus two, ठीक है। तो फिर लीस्ट वैल्यू इसका sec square alpha plus cos square alpha का जो लीस्ट वैल्यू होगा वो कितना होगा, टू होगा, ठीक है। तो फिर जो बात बोला गया तो वो सही बोला गया, वो जो स्टेटमेंट होगा वो क्या होगा, ट्रू होगा, ट्रू, पहला वाला ट्रू होगा। और मैंने यह एक नंबर के लिए इतना बड़ा लंबा चौड़ा बना के समझाया, लेकिन आपको समझना था ये चीज़ क्यों ट्रू होगा ना फॉल्स होगा। ओके, दो नंबर का क्वेश्चन में ऐसा एक क्वेश्चन है तो उसको आप इस तरह से समझ के बना सकते हैं, एक बार प्लस का होल स्क्वायर, एक बार माइनस का होल स्क्वायर लेकर के इस तरह से ही लिखना पड़ेगा। तो ये पहला वाला ट्रू होगा। ओके, अब इसका दूसरा वाला वे देखें, the value of cos zero into cos one into cos two degree into cos three degree into dot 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 into cos ninety degree is one. कहा जा रहा है ये जो है ये सभी को इंटू करना, मल्टीप्लाई करके जो आएगा उसका वैल्यू बोला वन होगा, ये सही है ना गलत है? तो देखिए बहुत ही ईजी है ये। कोस जीरो डिग्री का वैल्यू हमें पता है वन होता है, यहाँ पे वन हो जाएगा। कोस वन डिग्री का वैल्यू हमें नहीं पता, कोस टू डिग्री का वैल्यू हमें नहीं पता, कोस थ्री डिग्री का वैल्यू नहीं पता, क्योंकि हम लोग यहाँ पे जो है सिर्फ कुछ ही स्टैंडर्ड एंगल का हम लोग वैल्यू जानते हैं। कोस जीरो का जानते हैं, पैंतालीस का जानते हैं, थर्टी का जानते हैं, सिक्सटी का जानते हैं और नाइन्टी का जानते हैं। तो जस्ट हम उनका ही वैल्यू यहाँ पुट कर लेंगे।
तो आगे चलेगा cos four, cos five, cos six, seven, eight करते करते cos eighty, eighty one, eighty two, eighty three dot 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 last में जाएगा कोस नाइन्टी। तो जस्ट यहाँ पे सबको मल्टीप्लाई करना है। कोस नाइन्टी का वैल्यू हमें बस निकाल लेना है। कोस नाइन्टी कितना होता है? कोस नाइन्टी ज़ीरो होता है, और ज़ीरो इंटू कुछ भी करेंगे कितना होगा? ज़ीरो हो जाएगा। ये जो भी इसका वैल्यू हो, एक्स वाई जेड कुछ भी हो, यहाँ वन होगा और बीच में कुछ वैल्यू मिलेगा, जैसे कोस थर्टी का वैल्यू वगैरह, जितना भी हो, जीरो से कोई भी चीज़ इंटू कर देंगे तो क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। तो कोस नाइन्टी ज़ीरो होता है, ज़ीरो इंटू ये कर देंगे तो कितना हो जाएगा? इसका वैल्यू ज़ीरो हो जाएगा। जबकि यहाँ बोल रहा है इसका वैल्यू वन होगा, तो ये फॉल्स है। यहीं पे हो गया सॉल्व। ओके, नेक्स्ट सी में फिल इन द ब्लैंक से number one, the value of four by sec square theta plus one by one plus cot square theta plus three sine square theta is. तो देखिए स्टूडेंट इसको कैसे बनाएंगे। ये हो गया फोर बाई हो गया, बटा में सेक स्क्वायर थीटा है, तो इसको समझ लीजिए ये one by sec square theta लिखा हुआ है। तो वन बाई से अगर इसको हटाएंगे तो ये क्या बन जाएगा? कोस बन जाएगा, है ना। वन बटा सेक थीटा होने से कोस थीटा हो जाता है, तो ये बटा में ही है, तो ये हो जाएगा फोर इंटू ये हो जाएगा कोस स्क्वायर थीटा हो जाएगा जब इसको हम बटा में से हटाएंगे। प्लस यहाँ पे हो जाएगा वन बटा one plus cot square theta होता है कोसेक स्क्वायर थीटा, क्योंकि cosec square theta minus cot square theta equal to one होता है। वहाँ से अगर हम निकालेंगे तो one plus cot square theta बराबर आ जाएगा कोसेक स्क्वायर थीटा, तो ये हो जाएगा cosec square theta plus three sine square theta हम वैसे ही लिख लेते हैं। फिर ये हो गया four cos square theta plus one बटा कोसेक मतलब क्या होता है? साइन होता है, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, है ना, plus three sine square theta. अब तीन मरतबा sine square theta plus sine square theta, तो ये थ्री और वन फोर हो जाएगा, फोर साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। ये हो गया फोर कोस स्क्वायर थीटा और ये हो जाएगा फोर साइन स्क्वायर थीटा। अब दोनों में से फोर कॉमन ले ले तो क्या बन गया ये कोस स्क्वायर थीटा प्लस यहाँ हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। अब sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, तो ये हो जाएगा फोर इंटू वन, मतलब ये हो जाएगा फोर, तो आंसर हो जाएगा खाली जगह में फोर होगा। ओके, यहाँ पे फोर हो जाएगा। Next, if sine theta minus thirty equal to one by two then the value of cos theta is. ये भी बिल्कुल वैसे बनाएंगे, इस तरफ साइन है तो वन बाई टू इसको साइन के फॉर्म में लिखेंगे, फिर वहाँ से थीटा निकालेंगे, थीटा का वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो कोस थीटा का वैल्यू आ जाएगा। तो ये दिया हुआ है, और sine theta minus thirty equals to one by two मतलब साइन का कितना डिग्री होता है, तो ये होता है साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू, है ना। तो दोनों तरफ कंपेयर कर लेंगे तो ये थीटा माइनस थर्टी बराबर आ जाएगा thirty, theta minus thirty equal to thirty, और यहाँ से थीटा बिल्कुल इजीली निकल जाएगा, माइनस थर्टी इधर आ जाएगा plus thirty, thirty plus thirty, तो थीटा कितना आ गया, थीटा आ गया सिक्सटी। अब इस वैल्यू को यहाँ पुट कर दे, therefore cos theta equal to cos थीटा के जगह में सिक्सटी, तो कोस सिक्सटी मतलब कितना होता है वन बाई टू, ये हो जाएगा खाली जगह में, ये हो गया answer. Okay, and last if cos square theta minus sine square theta equals to one by two, then the value of cos to the power four theta minus sine to the power four theta is, ठीक है, इसका वैल्यू निकालना है। अच्छा यहाँ पे वन बाई टू होगा। ओके, तो स्टूडेंट ये भी बहुत ही इजी है, जस्ट इसको फोर है तो टू के पावर टू में तोड़ देंगे, cos two cos square theta का होल स्क्वायर लिख सकते हैं इसको हम, है ना, टू का पावर टू होने से फोर हो जाएगा। इसको भी उसी तरह लिखेंगे साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर। अब इसको ए मान ले, इसको बी मान ले, तो ये क्या हो जाएगा A square minus B square का फॉर्मूला। तो एक बार लिखेंगे ए प्लस बी और एक बार लिखेंगे ए माइनस बी, तो cos square theta plus sine square theta ये हो गया ए प्लस बी, एक बार लिखेंगे एक बार A minus B, A minus B, A कौन सा होगा, ये ब्रैकेट के अंदर वाला, ठीक है, बी ये हो जाएगा। अब देखिए sine square theta plus cos square theta ये होता है वन, यहाँ पे वन हो जाएगा इंटू इसका वैल्यू दिया हुआ, इसका वैल्यू दिया हुआ वन बाई टू, तो यहाँ one by two, one by two into one ये हो जाएगा वन बाई टू, तो ये किसका वैल्यू आया, cos to the power four theta minus sine to the power four theta का वैल्यू आ गया, ये हो जाएगा आंसर। ओके, तो यहाँ भी हो जाएगा वन बाई टू। तो स्टूडेंट ये हमारा वेरी शॉर्ट आंसर पूरा कंप्लीट हो गया, और जो कुछ मैंने अभी सॉल्व किया है उसका pdf फाइल बनाकर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको डाउनलोड करके भी रख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं शॉर्ट आंसर जो है टू मार्क्स का क्वेश्चन इसको सॉल्व करूंगा। Okay, thank you very much for watching.